जब आप कंड़ परियाग से बद्रीनाथ की तरह प्रस्थान करेंगे तो रास्ते में कुछ ऐसा नजारा मिलेगा जो कि बहुत ही सुन्दर लगता है देखने में यह पानी का जर्ना नीचे होटल बहुत सुन्दर लगता है सब नजारा बद्रीनाथ की तरफ जाते वह जोशिमर पार करते ही एक तना खूबसूरत जगह है कि हमसे गाड़ी रोके विना रहा नहीं गया तो मैं आपको दिखाता हूं कि यह जगह कैसा है आप भी देखो नीच यह खाई है कि अधर यह प्रीज इसको हमने पार करना है वह चार मिनट में यहां से निकलेंगे वह ब्रीज पार करेंगे हम आप कि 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 हम इदर ऊपर से आया है वह और हमें इदर को जाना है और यह यह खूबसूरत नजारा दिखाने के लिए हमने गाड़ी रोका है यहां पर पहाड़ों के बीच हमारे भाई लोग सारे जो हैं वो फोटोग्राफी में लगे हुए हैं मिस नहीं करना चाहते गरवालों को दिखाएंगे वाके में जगा बहुत खूबसूरत है कि चलते चलते हमने गाड़ी रोख दी कि हमें यह दिखना है वाकी में बहुत खूबसूरत है यह देखो कि आपको दिख रहा हुगा ब्रिज कि जिसे हमने पार करना है अभी और उचे उचे पहाड़ कि यहां पर आके पूरा फील हो रहा है कि हाँ भाई बादियों में है अभी इस ताइम हम लोग तो भी चाय पोकोड़ा हो जाए तो अभी चाय पोकोड़ा हो जाए यहां पर आप दूले शेहीं रहे हैं पटना में शाथ रूम्टब को लेगे मतनों पार यह जाए हो कर दो है पाइनली गाईज हम लोग एंटर कर रहे हैं पद्री विशाल हर हर महादेश जै बत्री विशाल एक सब्सक्राइब जै बत्री विशाल हर महादेश